नमस्कार आप देख रहे हैं रितम और मैं हूँ आपके साथ स्वाम्याश्री भारती नौसेना की ताकत लगातार बढ़ रही है और ये ताकत भारत अपने दम पर बढ़ा रहा है यानि मेकिन इंडिया की तहट बढ़ा रहा है भारत स्वदेशी तरीके से कई युधक उपकरण, युधपोत और सब मरीन को बना कर खुद को अपने दुश्मन के खिलाफ मजबूत कर रहा है हाला कि इस समय भारत सरकार का अधिक ध्यान परमाणू पंडूपियों पर है इसी कड़ी में भारत अब तक कई परमाणू पंडूपियां बना चुका है जो समुदरी सिमाओं पर दबदबा बनाये रखने के लिए बेहत काम आएगी हाल ही में भारत में अपने विरोधियों के खिलाफ अपनी परमाणू प्रतिरोधक छमता को मजबूत करने के लिए विशाखा पत्नम में शिप बिल्डिंग सेंटर में अपनी चौथी परमाणू संचालित बैलिस्टिक मिसाइल यानि SSBN पंडूपि को लौंच किया है इस पंडूपि के 75 प्रतिशत सामान भारत में बने है इसमें लगा मिसाइल 3500 किलोमीटर तक दुश्मन को मार गिराने की चमता रखता है ये अपने तरहा की आखरी पंडूपि है जिसे S4 नाम दिया गया है हाला कि अभी आधिकारिक नाम की घोशना होना बाकी है भारत ने पंडूपियों के मामले में अपना सफर INS अरिहंत के साथ 2013 में शुरू किया था इसे 2009 में लॉंच किया गया था इसे विशाखा पत्नम के शिप बिल्डिंग सेंटर में बार्ख भारतिय नौसेना और DRDO के विग्यानिकों ने तयार किया था 2011 में इसे कमिशन किया जाना था लेकिन विभिन कारणों से इसमें देरी हुई थी हाला कि अगस्त 2013 में पंडूपि के परमाणू रियाक्टर को सक्रिये किया गया और अगस्त 2016 को प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने इस स्वदेशी पंडूपि को नौसेना में शामिल किय इसकी संघारक छंता 750 किलो मीटर थी इसके निर्मान के साथ ही भारत छटवा ऐसा देश बन गया था जिसके पास स्वदेशू परमाणू पंडूपि थी भारत के दूसरी पंडूपि थी आईनेस अरिखाट जो इसी साल अगस्त महीने में आंद्र प्रधेश के विशाखा पत्नम में रक्षा मंत्री राजना सिंग की मौजूदकी में भारतिय नौसेना में शामिट हुई थी वो नवंबर 2017 में लौच की गई थी यह आईनेस अरिहंत से जादा एडवांस परमाणू उज्जा से चलने वाली बैलिस्टिक मिसाइल पंडूपि थी इस पर लगने व पंडूपियों की तरह इन्हें चार्ज होने के लिए बार-बार सतह पर आने की जरुरत नहीं होती है आईनेस अरिखाट 12 के 15 साकरी का पंडूपी से प्रक्षेपित बैलिस्टिक मिसाइलों को ले जा सकता है जिन में से हर एक की मारक छमता 750 किलोमीटर है या फिर यह आठ क पंडूपी पर केंद्र सरकार विशेर स्थ्यान दे रही है यही कारण है कि सरकार ने भारतिय नौसेना के लिए तीसरे विमान बाहत पोत के मुकाबले परमाणू हमले और बैलिस्टिक मिसाइल पंडूमियों को प्रात्मिक तादी है साथ ही इस डे इन हिस्ट्री में जानिये इतिहास की खास बाते रितम मीडिया ने खास आपके लिए टीवी और वेब सीरीस सेक्शन्स जोड़े हैं अब देखिए अलग-अलग न्यूस चैनल्स और मज़ेदार कहानिया और हां सिटीजन जर्नलिस्म को बढ़ावा देने के हैं यहां आप अपने इलाके की बातें सब तक पहुँचा सकते हैं खास कर महिलाओं और युवाओं के लिए भी अलग-अलग टैब्स हैं जो उनकी पसंद और जरूरतों को ध्यान में रख कर बनाए गए हैं तो अब इंतजार कैसा है फटाफट गूगल प्ले स्टोर या आई ओएस पर जाएं और रितम आप डाउनलोड कीजिए सबसे पहले पाइए अपडेटेड न्यूज